नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है Sunita raj simple recipe में। तो आज हम बनाएंगे moong dal की kachori. तो चलिए बनाते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम kachori बनाने के लिए ले लिया हाफ कटोरी moong dal, तो लगभग सौ ग्राम है। तो अब इसको पानी में हम अच्छी तरीके से धो के दो घंटे के लिए भिगो देंगे। तो देखिए दो घंटा हो गया है। तब इसका हम पानी निकाल लेते हैं छान के। तो इस कटोरी से हमने हाफ कटोरी डाले थे। तब इसको हम छान लेते हैं और इसका पानी निकाल लेते हैं छान करके। देखिए इस तरीके से, आपके पास छन्नी हो तो छन्नी से भी छान के इसका पानी निकाल लें। अब इसको एक थाली में हम निकाल लेते हैं और इसको ग्राइंड करेंगे। देखिए इस तरीके से। अब इसको हम जार में डालेंगे और ये देखिए जार में डाल के इसको हम ज़्यादा बारीक नहीं पीसेंगे दोस्तों, इसको दरदरा ही पीसेंगे। kachori बनाने के लिए हमको दरदरा ही चाहिए, ज़्यादा बारीक नहीं पीसेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये ज़्यादा दरदरा नहीं हुआ है, मैं दिखाती हूँ, और ज़्यादा बारीक नहीं है। देखिए इस तरीके से हम इसका दाल को पीस लेंगे। अब इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर कुछ खड़ा मसाले को हम भून लेते हैं। तब इसमें हम डालेंगे साबुत धनिया लगभग एक चम्मच और सौंफ एक चम्मच और काली मिर्च लगभग दस से बारह और ये चार लौंग। अब इसको हम भून लेते हैं अच्छी तरीके से, ज़्यादा जलाएंगे नहीं, हल्का हल्का ही भूनेंगे। देखिए इस तरीके से हम भून लेंगे इसको। अब इसको हम उतार लेते हैं। अब इसको भी दरदरा हम पीसेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, दरदरा पीस के उसको इसमें डालने के लिए तैयार करेंगे। अब इसमें हम डालते हैं तेल और ये जीरा और ये हींग हाफ चम्मच, ये इसको भी हम थोड़ा सा चला लेते हैं। और ये डालेंगे हम जो भून के रखे थे मसाला, उसको भी इसमें डाल के। ये देखिए हमने दरदरा ही पीसे इसको, ज़्यादा बारीक नहीं किए हैं। और तेल थोड़ा हम डा ज़्यादा डाले हैं दोस्तों, क्योंकि हमको बेसन को अच्छी तरीके से भूनना है। तब बेसन हम डाले हैं चार से पाँच चम्मच। अब इसको भी इसी तरीके से हम भून लेंगे। तो इसमें हम डालेंगे अदरक का पेस्ट। अब इसको भी हम इसमें भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। बेसन के साथ ही इसको हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। यहाँ पर हम डालेंगे मसाले, तो ये डाले हाफ चम्मच हल्दी, ये गरम मसाले और ये धनिया पाउडर और ये लाल मिर्च हाफ चम्मच। अब इसको इसमें हम चला के थोड़ा सा और भून लेंगे, मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से।
ये देखिए इस तरीके से। और इसमें हम डालते हैं काला नमक हाफ चम्मच। दोस्तों काला नमक डालने से हमारे kachori का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आपके पास नहीं है तो सादा नमक डाल सकते हैं, है तो आप काला नमक यूज करिए। अब इसमें हम क्रश करके डाल देंगे कसूरी मेथी, इससे हमारे kachori का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है दोस्तों। तो यहाँ पे आप चाहे तो धनिया भी डाल सकते हैं, हरी धनिया। तो हमको स्टोर करके रखना है इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। तभी देखिए इसमें हम डालते हैं जो पिसी हुई दाल। अब इसको भी इसमें अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, नहीं तो क्या होगा नीचे से जल जाएगा। तो हम डाले हाफ चम्मच आमचूर पाउडर। अब इसको भी इसमें डाल के मिक्स करेंगे। दोस्तों आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं इसमें, और आप हरी मिर्ची भी काट के डाल सकते हैं अगर आपको एक से दो दिन में ख़त्म करना है। अगर रखना है स्टोर करके तो आप उसको अवॉइड कर दें, ना डालें आप धनिया और मिर्ची। और ये देखिए हम इस तरीके से इसको भून लेंगे। देखिए एकदम बिखरी बिखरी होना चाहिए, एक में चिपकना नहीं चाहिए। इस तरह से हो जाए तो समझिए कि हमारा मसाला हो गया है। तब इसको हम नीचे उतार लेते हैं और ठंडा करके इसको तभी हम फिलिंग करेंगे। तो इसको दस मिनट के लिए ठंडा कर लेंगे। ये देखिए हो गया है ठंडा। इसका हम ऐसे लड्डू बना लेंगे। तो दोस्तों हम दो तरीके से आपको भरना सिखाएंगे। एक तो ये लड्डू बना लिए हमने और एक बिना लड्डू के। अब जो आपको आसानी लगेगा उस तरीके से आप भरिएगा। तो इधर हम ले लेते हैं ढाई सौ ग्राम मैदा। ये देखिए इसमें हम डालेंगे हाफ चम्मच अजवाइन क्रश करके ऐसे। ये देखिए अब इसमें हम डालेंगे काला नमक हाफ चम्मच, आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल लें। और ये चार से पाँच चम्मच हम इसमें डाल रहे हैं घी। घी से तो आपको पता ही है दोस्तों, कोई चीज़ खस्ता और क्रिस्पी बनाना है तो इसके लिए तो घी हमको डालना पड़ता है। तो देखिए घी को अच्छी तरीके से हम मैदा में मिक्स करेंगे इस तरीके से मसल मसल के। ये देखिए तो बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बनेगी हमारी kachori. तो ये मुट्ठी बंद करके हम देखेंगे तो देखिए मुट्ठी बंद रहा है, तो अच्छी तरीके से हमारा आटा और घी मिल गया है इसमें। तब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको डो बनाएंगे, यानी आटा को लगा लेंगे। ये देखिए तो दोस्तों हम घी से इसमें पहले से ही इसमें घी डाल रखे हैं, तो इसलिए हमको ज़्यादा पानी डालने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी में ही इसको गूँथेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम आटा तैयार करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों kachori का आटा हम टाइट नहीं लगाएंगे, इस तरीके से लगाएंगे। देखिए सॉफ्ट लगाएंगे एकदम। ये देखिए इसी तरीके से आप आटा तैयार करें। तो देखिए हमारा तैयार हो गया है आटा। अब इसको हम दस मिनट के लिए ढक के रख देते हैं फूलने के लिए। इससे क्या होगा, फूलेगा तो हमारा kachori बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो ये देखिए दस मिनट हो गया है। इसको थोड़ा थोड़ा मसल के हम अब इसको हम दो हिस्सा में ऐसे तोड़ लेते हैं। एक हिस्सा को हम रख देंगे। अब इसका हम पेड़ा बना लेते हैं छोटा छोटा। तो दोस्तों हम मीडियम साइज के ही पेड़ा बनाएंगे, ज़्यादा बड़ा ज़्यादा छोटा नहीं बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने लोई बना लिए। अब इसको कटोरी के जैसा शेप बना लेंगे इस तरीके से। देखिए फैला फैला के। अब इसमें हम भरते हैं जो लड्डू हमने बनाए हैं। ये देखिए, तो पहले हम ये लड्डू भर के आपको दिखाते हैं इसमें। ये देखिए इस तरीके से इसको दबा लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको जो आसानी लगे आप इस तरीके से भरेंगे। ये लड्डू को डाल के इस इसका मुंह अच्छी तरीके से बंद कर देंगे ताकि हमारे तेल में ये हमारा kachori फटे ना। और देखिए अच्छे से हथेली के सहारे हम दबा देंगे। तो ये बहुत ही आसान है दोस्तों। अब इसको इस तरीके से हम उंगलियों से दबा देंगे ताकि हमारा जो स्टफिंग है फैल जाए अच्छी तरीके से। ये देखिए आधा मसाले का हम गोल बना लिए हैं, आधा मसाला ऐसे ही रखे हैं। तब देखिए हम ऐसे भर के दिखाते हैं जो हमने बिना गोल किए ही रखे हैं। ये देखिए इसको हम इस तरीके से भरेंगे उंगलियों से दबा दबा के, ज़्यादा ओवर नहीं भरेंगे। इसको एक चम्मच हम भर रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से इसका मुंह हम बंद कर लेंगे। एक एक करके हम सारे kachori को इस तरीके से बना लेंगे। इधर हम तेल चढ़ा रखे हैं गर्म होने के लिए। तो देखिए तो तेल को चेक करते हैं कि हुआ है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों तेल हमारा गर्म हो गया है। इसको हम ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं डालेंगे, एकदम लो पे डालेंगे, तभी हमारा kachori खस्ता और क्रिस्पी बनेगा। तो देखिए एक एक करके हम इस तरह से डाल देंगे सारे kachori को और लो फ्लेम पे ही पकाएंगे। जब थोड़ा थोड़ा हो जाएगा जब हम मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। अब हम इस इस समय पे मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। जब ऐसा हो जाएगा kachori, देखिए थोड़ा थोड़ा इसमें कलर आ गया है। तो दोस्तों अगर हम लो पे बनाएंगे टाइम तो लगेगा, लेकिन बहुत ही खस्ता और बहुत ही करारी बनेगा हमारा kachori. तो देखिए kachori हमारा बन गया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही खस्ता बना है। तब जो बचा हुआ kachori उसको भी हम इस तरीके से डाल लिए। अब ये देखिए हो गया है। अब इसको भी हम निकाल लेते हैं। दोस्तों हम वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, इसलिए हम आपको थोड़ा शॉर्ट में ही दिखा रहे हैं। तो ये देखिए बन के रेडी हो गया है हमारा kachori.
ये देखिए दोस्तों, देखने में इतना खस्ता और क्रिस्पी लग रहा है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया बना है। देखिए एक भी फटा नहीं है, तेल हमारा ख़राब नहीं हुआ है। ये देखिए दोस्तों, इसको आप चाहे तो पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और इसको चाय या चटनी के साथ खा सकते हैं, जो आपको पसंद हो। तो बहुत ही बढ़िया लगता है, बहुत ही देखिए खस्ता और क्रंची बना है दोस्तों। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए मैं तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना खस्ता बना है, आप तो देख ही सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा, खस दे टूट गया। ये देखिए जैसे कि हम बिस्किट तोड़ रहे हैं। ये देखिए तो बहुत ही बढ़िया लगेगा। इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिए आप। दोस्तों आज की ये kachori की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताइए कि कैसा बना है ये kachori. दोस्तों आपके कमेंट का हमको इंतज़ार रहता है, इतना अच्छा आप लोग कमेंट करते हैं कि मेरा दिल खुश हो जाता है। आप लोग के सपोर्ट और कमेंट देख के हम बहुत खुश होते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमारे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye.